हेलो फ्रेंट स्वागत है आप सभी का आपके अपने किचिन अर्चना किचिन कैप्टन में और मैं हूँ आपकी दोस्त और आपकी होस्ट अर्चना दोस्तो आज मैं आप सभी के लिए बहुत ही जबर्दस सी एक पिठाई केरे से बिले करके आए हूँ जो आने वाली फेस्टिबल्स में आप इसे बना कर ट्राइ कर सकते हैं और इसे बनाने के लिए ना ही हमें खोवे की जरुत है ना मावा चाहिए ना दूच चाहिए ना ही इसे बनाने में हमें घंटो महनत लगने वाली है बहुत फटाफट बनकर तयार हो जाती है और बहुत ही टेस्टी बहुत ही डिलीशिस बनकर तयार होती है बिल्कुल वह बाजार में जो मिठाई के दुकान पर जो बर्फी मलती है न बिल्कुल वही टेस्ट वही फ्लेबर बहुत-बहुत-बहुत मज़िजार तो चली, वीडियो स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि इस milk burphy को हमने बनाया कैसे है बिना दूद, बिना खोवे के इस मिठाई को बनाने के लिए पहले हम कोई भी बाउल में दो कटोरी या दो कप milk powder ले ले लेगे कोई भी कटोरी सेट कर लीजीए और सारा मेजरमेंट उसी से करेंगे यहां आप कोई भी ब्रांट का मिल्क पाउडर ले सकते हैं मिल्क वाइटनर भी चलेगा या मिल्क पाउडर दोनों में से कुछ भी ले सकते हैं मैंने यहां पर आमूल का मिल्क वाइटनर लिया है ऐभाक्षा घ्ञाव मेस कनतों तो इस сю Lords is a survival. जैसे कि हम कोई रेशेपी बिराने कछ लाएं कि ब्लक्याविक स्काव भाहें. अची तरीके से टेवना अची तरीके से मसलते हुष क्नलेंगे ,ा थीकुलन जाता यह अग्षा झाला है इसे हमुटी से दबाएं तो बिलकुल ये डो फॉर्म में आने चाहिए यानि कि बॉल के टाइप होने चाहिए और ये देखिए मैं इसे हिला भी रही और फिर भी तूटने लिए तो बस इसका जो टेक्शर है ना बिलकुल यही होना चाहिए तो अब क्या करेंगे इस मिल्क पाउडर को हम अभी साइड कर देंगे और अभी हम यहाँ पे बनाएंगे चासनी शुगर सिरफ बनाने के लिए मैं यहाँ पे एक बड़तन ले लिया है मैं नॉन स्टिक बड़तन लिया है आप चाहें तो कोई मोटा तला वाला बड़तन भी ले सकते है अब यहाँ मैंने अब सिरफ हमें कैसी बनानी है तो पहले थे हम नॉर्मली चीनी को अची तरीके से पिगला लेंगे बिल्कुल एक से देर मिनट में ही चीनी जो है अची तरीके से पानी के साथ घुल जाएगी और फिर जैसा कि हम गुलाब जामुन के लिए सिरफ तयार करते हैं बिल्कुल हमें यहां पर सुगर सिरफ तयार करना है तो अब यह देखिए यहां पर चीनी जो है पिगल चुकी है और अब सुगर सिरफ में उबाल आने सुरू हो चुके है पर अभी हमें थोड़ी दिल से ऐसे ही उबलने छोड़ देना है और तब तक हम क्या करेंगे एक पैन ले ले या कोई थाली आप कोई भी कंटेनर ले लिजे जिसमें कि आप मिठाई को सेट करना चाहते हैं और उसमें थोड़ा सा घी लेकर उसे अची तरीके से पूरे बरतन में स्प्रेड कर देगे इसे हो गाई है कि जब मिठाई को जमाएंगे न तो वह अची तरीके से इसमें से पर पर्फेक्ट सेप में निकले की बढना तो यह है अची तरीके से घी से मैंने ग्रीस कर दिया अभी हमारे सुगर सिरफ को चेक कर लेता है तो दिए सुगर सिर भी बिल्कूल पर दिकसे बंगा है और इस तरीके से इनली देखें लेकर एक टेस्ट करेंगे की कैसा है मैं यहां पर थोड़ा से लिया है और देखेगे एक तार बनी रही है पूरी एक तार बनी नहीं है पर यह एक तार बनी रही है जिसे हम उंगली से खीचते है तो यह से एक तार दिखती है तो बस ऐसा है सिरफ हमें चाहिए पस इस से जादा अगर हम हार्ड सिरफ बना देंग अब इसे एक बड़ अशी तरीके से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद अब हम इसमें एड करेंगे वो मिल्क पाउडर जो हम ने यहां पे पहले ही मिक्स करके रखा है गी के साथ यह देखे एक साथ डाले या थोड़ा थोड़ा करके डाले जैसे भी आप आराम से इसे म बस इसे लगतार चलाते रहें और चलाते हुए मिक्स कर लें गैस का फ्लेम यहां आप बंद कर ले या फिर बिल्कुल भी कम कर दें मैंने यहां पर गैस का फ्लेम को ओफ कर दिया है ताकि नीचे ये तले में चिपके नहीं और साथ ही सुगर सिरप और जाधा गार ही नहीं हो अब यहां पर टेंसर नलने वाली कोई चीज नहीं है यह लम्स बिल्कुल भी नहीं इसमें पड़ता है और बहुत ही आसानी से ही अची तरीके से मिक्स हो जाएगी अभी तो जिल्कुल आपको हार्ट दिख रही होगी ऐसा लग रहा होगा कि सिरप कम हो जाएगा पर ऐसा कुछ भी नहीं होगा यह इतनी ही सिरप में काफी अची तरीके से मिक्स हो जाएगी और बिल्कुल लिक्विड वाली फॉर्म में आ जाएगी मैं बिना किसी skip या बिना किसी edit के आपको ये video दिखा रही हूँ ताकि आपको समझ में आ सके कि ये बिल्कुल proper तरीके से कैसे mix हो रही है तो ये देखिए बिल्कुल मस तरीके से mix हो चुकी है और अब हम इसे बिल्कुल तब तक पकाना है जब तक ये थोड़ी सी dough form में आनी सुरू हो गई है इसे बनाने में बहुत जादा वक्त बिल्कुल भी नहीं लगता है बिल्कुल 5-7 मिर्ट के अंदर ये बिल्कुल ready हो जा और फिर आपकी मिल्क बर्फी जो है नो वाइट के जगा पर redness में आ जाएगी या फिर थोड़ी सी ब्राउन दिखने लगेगी ये देखिए ये मिक्सर जो है बिल्कुल बर्फी सेट होने के लिए रेडी है लिकिर अब हम पता कैसे करें कि ये ready है ये नहीं तो इसके यानि कि बिल्कुल डो फॉर्म में आ जा रही है तो बस अब ये जमने के लिए ready है तो गैस के फ्रेम को आफ कर देंगे और बस अब हम इसे तुरंथ ही जिसे हमने घी से घ्रीस करके थाली या कोई कंटेनर रखा था था ना उसमें प्लेस कर देंगे और अब इसे तुरंथ इसे फैला लीजे और इवन कर देंगे चारो तरफ से बिल्कुल बराबर कर देंगे जैसा कि मार्केट में मिठाई मिलती है बिल्कुल बराबर सेप में बिल्कुल उसी तरीके से आप इसे थाली में भी बना सकते हैं मेरे पास ये कंटेनर थी तो मैं इसमें डाल लिया है य ع proudly फिल्कुल इसी तरीके से छोड़ दे और बाद में सिर्फ चांदी की वर्क लगा कर सजाती हैं तो मैंने यसे थोड़ी सी पिस्ता और बाद की कतरन सजा लिया होर यही पे कीचन काउंटर पर ठंडी होने के लिए इसी कीचन काउंटर पर छोड़ देंगे और करीब आधे से एक घंटी के बाद इसे हम अपने हिसाब से अपने मनपसंद के हिसाब से इसे कट कर लेंगे तो ये देखे एक घंटे हो चुके हैं और मैं इसे इसी में काटने जा रही थे फिर सोचा कि इसे निकाल लेते हैं और फिर इसे कट करके देखेंगे तकि आफ समझ सके खिसे करेंजी घीस करने से कितने भषार निकल जाती है कही से भी चिपकी नहीं है। बिलकुल निकली है अब शीधा कर लें और जैसा भी आपको मन तो यह देखिए मैं इसे नॉर्मल पतले पतले बर्फी साइज में कट कर लिया है और अब इसके ऊपर मैं थोड़ी सी चांदी की वर्क लगा रही हूं इसे और भी ज्यादा खूबसूरा दिखाने के लिए यू कहूं तो दुकान में जैसा मिलता है ना बर्फी बिल्कुल व मार्केट स्टाइल मिल्क बर्फी बनकर तयार है और कितनी पॉर्फेक्ट बनी है यह आपको तोड़ कर दिखलाती हूँ यह देखिए बिल्कुल पॉर्फेक्ट बहुत ही मज़़दार बनकर तयार हो है और खाने में तो इतनी जबरदरस है ना कि आप एक पर जरू बना कर आपको बहुत पसंद आएगी आने वाली फेस्टिबल्स पे तो जरूर बनाईएगा तो मतलब घर में ही जब इतनी अच्छी मिठाई बन सकती है तो में मार्केट से लाने की क्या जरूर और इसका टेक्श्र देखे कितनी पॉफेक्ट है और देखने में भी बिलकुल बाजा मज़ेदार के मिठायो की दुकान के जासी लग झागरी है लगरिया मज़ेदार तो आपको कैसे लगी इस बानाईएगा एंसे बना जरूर किजीए और पर आपको यह टेस्टी लगई और नही लगई आपको कुछ ड़केट लगया या नहीं हो भी मुझे नीचे कमेंट कर लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और साथ ही नोटिफिकेशन बिल को आन कर लीजिएगा मैं मिलती हूँ इसी तरीके के कुछ और नए और बहतरीन से रेसिपी लेकर तब तक के लिए बबाई फ्रेंड्स एंड टेक केर